Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड जागृति और आज का ब्लॉग मेरा स्टार्ट होता है शाम के टाइम से। तो फिलहाल देख सकते हैं बजने वाले हैं साढ़े नौ शाम के। तो फिलहाल इससे पहले मैं थोड़ा बाहर देखते हैं। तो बाहर का व्यू कुछ ऐसा है, जो ठंडा मौसम इधर भी हल्का हल्का है, जो बहुत अच्छा रहता है सोने में। सोने में ही सही रहता है, लेकिन पढ़ाई करना है तो ठंडी लगती है। तो फिलहाल बाहर का व्यू देखने के बाद फिर मैं चलूँगी अपने टेबल के पास। तो टेबल पर थोड़ा क्लियर करती हूँ, क्योंकि जब भी टेबल के पास आओ तो टेबल भरा ही रहता है, कभी भी मेरा टेबल खाली नहीं रहता है। और ये थोड़ा आर्ट क्राफ्ट चलता है मेरा, जो थोड़ा बहुत बनाती रहती हूँ कभी भी फ्री होती हूँ तो। तो ये सब चलता है। अब चलती हूँ अपना बुक उठाती हूँ जो मुझे पढ़ाई करना है। तो इससे पहले थोड़ा मुझे एक लोग को विश करना है जिनका कमेंट आया था कि उनकी बेटी का आज बर्थडे है। तो फ़िलहाल छोटी है, कितने ईयर की है पता नहीं, तो उसको एकदम मेरे दिल से happy birthday to you dear Gauri. तो आप बड़े होइए, अच्छे से पढ़ाई करिए। अभी कितने ईयर की मुझे पता नहीं है, लेकिन ब्लेसिंग ही रहेगी मेरी, क्योंकि मैं बड़ी ही रहूँगी। तो अच्छे से अपना बर्थडे सेलिब्रेट करिए और अपने नाम, माँ बाप का नाम सब रोशन करिएगा डियर गौरी। तो चलिए फिर मेरी पढ़ाई चलती रहेगी और मैं फ़िलहाल करंट अफेयर ही पढ़ रही हूँ। और जो इसको पढ़ने में एकदम मुझे इंटरेस्ट नहीं आ रहा है और ना ही याद हो रहा है, लेकिन पढ़ती जा रही हूँ पढ़ती जा रही हूँ, कोशिश कर रही हूँ कि इसको रिवाइज़ करती रहूँ ताकि मुझे याद होता रहे। और साथ साथ जब भी मेरे को टाइम भी मिल रहा है हिंदी भी पढ़ रही हूँ, क्योंकि हिंदी साठ नंबर वाला है, साठ नंबर वही दिलाएगा। तो थोड़ा बहुत दिन में मैं उसी को पढ़ती हूँ जब भी मेरे को टाइम मिलता है। और बाकी रात में तो फ़िलहाल जो जो सब्जेक्ट उठा रही हूँ न्यू न्यू, जो मुझे अच्छे से एकदम याद नहीं हुआ है या अच्छे से तैयार नहीं हुआ है, कोशिश कर रही हूँ कि मैं अच्छे से उसको पढ़ूँ, बार बार रिवाइज़ करूँ, ताकि जितना ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ूँगी मेरे को ही फ़ायदा होगा और याद भी होगा। तो फ़िलहाल करंट का मैं शुरू करी थी, जो जितना पढ़ पाती हूँ। फ़िलहाल पढ़ने में इसको मेरे को इंटरेस्ट एकदम नहीं आ रहा है, जो एकदम याद भी नहीं हो रहा है। एक दो बार एक बार पढ़ो तो याद तो होगा ही नहीं, लेकिन बार बार पढ़ने की कोशिश कर रही हूँ जब भी टाइम मिल रहा है। और साथ साथ अब मैं एक बुक नहीं पढ़ रही हूँ कि एक ही बुक पढ़ती रहूँ। अब ऐसा लग रहा है जैसे साइंस का है, बायोलॉजी जो मैं थोड़ा सा पढ़ी थी उस बुक को मैं कंप्लीट नहीं करी थी, तो उसको भी थोड़ा थोड़ा पढ़ती रह रही हूँ। हिंदी को तो भाई ध्यान देना ही देना है, तो उसको मैं पढ़ती रह रही हूँ। और और ये करंट का चल ही रहा है। यूपी स्पेशल वो मैं ऑनलाइन <laughs> देख ले रही हूँ थोड़ा, क्योंकि बुक से पढ़ रही हूँ एकदम समझ में नहीं आ रहा है। ऑनलाइन देख के वीडियो के थ्रू थोड़ा पढ़ रही हूँ, समझ रही हूँ, और थोड़ा बहुत कभी कभी उठा रही हूँ पेज बुक का। तो यही सब चल रहा है। और फिलहाल मैं पी वाई क्यू के लिए बुक खरीद ली हूँ, और कौन सा बुक ली हूँ वो मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी, दिखाती हूँ कैसा है। और अगर आप लोग को परचेज करना होगा तो करिएगा ज़रूर, क्योंकि पी वाई क्यू तो कंपलसरी है, वो तो लेना ही लेना है। तो फिलहाल मैं ले रही थी शिल्पी का, लेकिन शिल्पी का मिला नहीं, इसलिए मैं यूथ कंपटीशन का ली। तो वो मैं आप लोग को दिखाऊंगी कैसा है क्या है, ताकि आप लोग को अगर परचेज करना होगा तो करेंगे आसानी से। वो भी महंगा मिल रहा है, ऐसा नहीं सस्ता है, तो लेने के लिए भी दस बार सोचना ही पड़ता है। और कोई भी ऑनलाइन भी जैसे टेस्ट सीरीज ज्वाइन करता है या फिर बुक लेना पसंद करता है तो उनके लिए तो सही रहेगा। तो मैं एक बार दिखाऊंगी ज़रूर। तो फिलहाल सुबह के टाइम में मैं अपना जो भी काम था सारा काम करने के बाद फिर मैं थोड़ा टाइम मिला तो अपना जल्दी पढ़ाई करने क्योंकि टाइम निकालना ही है और एग्ज़ाम इतना जल्दी है तो करना ही करना है। तो ये पी वाई क्यू थोड़ा मैं क्वेश्चन देखी कैसा है क्या है, फिर उसके बाद थोड़ा खाना पीना बनाए। जो खाना पीना में आज हमारा यही था, नूडल्स था, वेज मंचूरियन, गोभी पनीर मंचूरियन और चिली पनीर, ये सब आज बनाए थे, फास्ट फूड वाला आइटम।
चलिए फिर ये बुक मैं आप लोग को दिखाती हूँ कैसा है क्या है। तो यही है दो हज़ार बाईस तेईस यूथ कंपटीशन का है, R O A R O प्रारंभिक एवं मुख्य परीक्षा दोनों है। ये सॉल्व पेपर है, तो जो लिए होंगे उनको पता ही होगा, जो नहीं लिए होंगे अभी सोच रहे होंगे तो वो देख लें, उनके लिए अच्छा होगा जो नहीं लिए होंगे, और बाकी जो लिए होंगे तो उनको तो आइडिया होगा ही कैसा है क्या है। तो यहाँ से स्टार्ट होता है, फिलहाल ये सॉल्व है और बाकी ईयर वाइज दिया हुआ है सारे पेपर जो मतलब री एग्ज़ाम हुए, कितनी बार री एग्ज़ाम है, लग रहा है कि सारे ईयर का री एग्ज़ाम हुए हैं, ऐसा ज़्यादातर हुआ है। तो प्रारंभिक पहले प्रारंभिक परीक्षा है, फिर मुख्य परीक्षा है, ऐसे कर करके है। और जो क्वेश्चन आते हैं जितने जितने नंबर के उतने टोटल है नहीं, बस ये है प्रॉब्लम। लेकिन ये है बाइलिंगुअल है, थोड़ा इंग्लिश भी है हिंदी भी है, ये फ़ायदा है जिसकी जो इंग्लिश में पढ़ता है। बाकी मैं तो हिंदी ही पढ़ती हूँ हमेशा ज़्यादातर, तो मैं हिंदी ही पढ़ती हूँ और इंग्लिश भी, अगर जो हिंदी नहीं वो इंग्लिश में समझ लो, जो इंग्लिश में समझ में हिंदी में समझ लो, ऐसा है। तो देखिए जो भी क्वेश्चन है इंग्लिश में है, फिर हिंदी में है, इंग्लिश में है, फिर हिंदी में है, उसके साथ साथ ये साथ साथ व्याख्या भी दिया हुआ है, तो अपना देखते रहेंगे। मतलब ये सॉल्व है तो सॉल्व ही रहेगा, अनसॉल्व नहीं है, तो सॉल्व करके अपना देखते रहिएगा। जैसे सारा ऐसे ही है। और ज़्यादातर इसमें क्वेश्चन ये वाले हैं, ऐसे वाले क्वेश्चन हैं जो मेरे को बहुत बेकार लगता है, मैं रियल बता रही हूँ। इसमें ये सॉल्व करने में बहुत प्रॉब्लम होता है, लगता है कि ये सही है ऐसे सही है, एकदम इसके लिए एकदम क्लियर होना चाहिए, याद होना चाहिए तो होता है। तो मैं बहुत कंफ्यूज होती हूँ, अभी भी मैं कंफ्यूज हो रही हूँ, लेकिन क्या कर सकती हूँ, पढ़ रही हूँ, फिर भी पढ़ रही हूँ कि शायद अच्छे से क्लियर हो पाए। तो ऐसे ही है सारा। मैं हिंदी का दिखाती हूँ क्योंकि हिंदी का ही मैंने साठ क्वेश्चन है, बट इसमें साठ क्वेश्चन दिया नहीं है, बात ये है। मतलब पूरा का पूरा जितना ईयर वाइज है तो जितना क्वेश्चन है उतना क्वेश्चन देना चाहिए, तो उतना क्वेश्चन नहीं दिया हुआ है। जहाँ से हिंदी स्टार्ट है वहाँ से दिखाती हूँ, कहाँ गया जो देखिए यहाँ से हिंदी स्टार्ट है, तो हिंदी का जो है हिंदी में ही दिया है, इसका <laughs> इंग्लिश में नहीं दिया है। हिंदी है तो हिंदी में ही देगा। और बाकी इसका देखिए क्वेश्चन कितना दिया हुआ है, वल्ली तीस ही क्वेश्चन दिया हुआ है। साठ क्वेश्चन का आना चाहिए तो तीस ही क्वेश्चन दिया हुआ है। सारे में ऐसे ही है, मैं देखी ज़्यादातर आगे बढ़ के देखी, एकदम फुल नहीं देखी हूँ अभी बुक, क्योंकि अभी मैं एक ही पेपर लगा रही थी, जो आधा आ रहे थे आधा नहीं आ रहे थे, ऐसा हो रहा है मेरे साथ। लेकिन क्या कर सकती हूँ, इसमें मतलब सब्जेक्ट वाइज दिया हुआ है, बात ये है जैसे हर सब्जेक्ट का अलग अलग दिया हुआ है। जैसे देखिए भारत का भूगोल, पहले भूगोल का दे दिया है, फिर विश्व का भूगोल दिया हुआ है, मतलब सब्जेक्ट वाइज दिया है, ऐसा है। ऐसा नहीं कि जैसा क्वेश्चन आ गया है वैसे देता चले, बस सब्जेक्ट पहले, फिर जनसंख्या एवं नागरीकरण, भारतीय संविधान एवं राज्य व्यवस्था, और अर्थव्यवस्था, मतलब ऐसा दिया है, सब्जेक्ट वाइज दिया हुआ है। ये पेपर ये है, जैसे ये देखिए विज्ञान, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, कंप्यूटर्स, पर्यावरण पारिस्थितिकी, कृषि पर पशुपालन, डेयरी, सब दिया हुआ है। तो ऐसे ही सारा है। तर्क शक्ति परीक्षा यानी रीजनिंग, ये रीजनिंग का है। अभी मैं कोई भी सॉल्व नहीं करी हूँ, अभी मैं अभी देख ही रही थी, घर से लाई खरीद के, ऑनलाइन नहीं मंगवाई हूँ, इस बार मैं घर से ही लाई हूँ। तो ये करीब तीन सौ अस्सी का करीब की कितना का पड़ा, सत्तर का कि चालीस का, ऐसे ही करीब पड़ा। तो ऑनलाइन नहीं मंगाई, ऑनलाइन पड़ा ये तो साठ रुपये डिलीवरी चार्ज ही ले लेते हैं। तो फिलहाल यही है बुक का, हिंदी का यही है। देखिए हिंदी यहाँ भी स्टार्ट है, यही हाल है। तीस ही क्वेश्चन दिया हुआ है, देखते हैं कितना दिया हुआ है इसमें। मतलब फर्स्ट पे सेकंड पे तो तीस ही क्वेश्चन था, हाँ, बाकी इसमें पचास क्वेश्चन, पचास साठ, यहाँ आके साठ क्वेश्चन दिया हुआ है। नहीं तो आगे के दो पेज ना तीस ही क्वेश्चन दिया हुआ था, जो मैं अभी आगे ही देखी हूँ, पूरा नहीं देखी हूँ। तो आप लोग बुक देख ही लिए होंगे, तो अगर परचेज करना होगा तो कर लीजिएगा। आप लोगों को अपना, मैं ऑफलाइन ही ली हूँ, शॉप से ही ली हूँ। तो चलिए आज का ब्लॉग मैं यहीं पे एंड करूँगी। आपको ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करके बताइए, पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, चैनल पहली बार आए तो जरूर सब्सक्राइब करिएगा। और कोई भी क्वेश्चन सजेशन होगा, क्वेरीज होगा, मेरे लिए टिप्स होगा, कमेंट बॉक्स में लिखते रहिएगा, मैं रिप्लाई देती रहती हूँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Thanks for watching, like subscribe, bye bye.